दोस्तों Finance Market में आपका स्वागत है दोस्तों आपको मैं बताना चाहूंगा आप पहली बार अगर हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो आप इसको रेट कलर की बटन दिख रहे होगी आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए उससे हमारी तो दोस्तों मैं आज Vodafone Idea Limited के बारे में थोड़ा सा अपना एक्सपोजर देना चाहूंगा और एक आर्टिकल है थोड़ी से पुरानी है लेकिन वो पुरारी आर्टिकल है मैं आपको डेट भी बता देता हूं उसकी उसकी डेट है दोस्तों इस आर्टिकल की 10 जनुरी की पर है और इस खबर को मैं सोच रहा था बताने के लिए लेकिन मुझे टाइम ने मिल पारा था और मैंने आज सोचा कि छलिए इसको सब्रेटली में एक वीडियो को थो मैं आप लोगों को बता सकूँ तो दोस्तों इस खबर पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक्छिल जाजिन च्कारण जाएब दिए पृटफ नगट जास्टे इस पड़एब करें भारती आतल although these are nothing more than humors for the moment live mint has suggested senior officials from the china mobile have been in separate meetings with both vodafone area and bharthi to set up a joint venture to tackle the cloud market तो दोस्तों यहाँ पर एक्चुल में यह है कि चाइना की एक चाइना मोबाइल एक कंपनी है वहाँ की तो वो एक joint venture settle करना चाहती है क्लाउड मार्केट में इंडिया के अंदर आगे देखते हैं दोस्तों दी टॉप एक्जेकुटिस ऑफ चाइना मोबाइल मेट सीनियर मेनेजमेंट्स ऑफ भार्थी एटल और वोड़ाफोन आइडिया सेपरेटल इन देसमबर यहाँ पिछले महिने की बात है मतलब कि चाइना मोबाइल जो कंपनी है अपना क्लाउड मार्केट की सेटिंग के लिए इंडिया के अंदर दो कंपनी पे नज़र रखना चाहती है भार्थी एटल और वोड़ाफोन आइडिया इन दोनों के साथ में इस्ट कर सकती है और दोनों में किसी एको कर सकती है चाइना मोबाइल has been aggressively growing its presence in Chinese cloud market though now it appears to be looking overseas for increased opportunities इंडिया will of course look like an interesting opportunity not only because of the size but the current market dynamics दोटो चाइना मोबाइल जो है चाइना के अंदर अपनी प्रिजन्स काफी तेरी सो ग्रोव कर रही है और उसको overseas करना चाहती है ग्लोबल देखा जा ग्लोबल लेवल पे तो इंडिया उसको एक बढ़िया एक opportunity दिखरी है तो इंडिया के अंदर dynamics scenario को देखे तो नव इस नो अवर्ली कॉम्लिकेट दो अदेस्टेंट पोटेंटिया पोटेंटिया अप्रिया क्लावर्केट लेकिरी कॉम्लिकेट थ कंपritना, व्लन च्ट कोफो इंडिया टाववर्पन काूम्लिकेट लेप्रशने, दो लेजिया have been paid towards the fight for consumers subscription though the cloud market has been growing as it stands Bharati Airtel has a cloud service unit in airhead business while it is also expanding its data center footprint through Nextra data. Vodafone and Idea brought together the business unit following the over-chasing merger between the two Telecom present parent companies and have also been working closely with Microsoft in recent months. Finally, Ranjio has a cloud business which's launched in August. But, it is the untapped potential which is getting foreign government corporations excited. The digital company economy is in its heat, embryonic growth is digested today and the right investment could lead to significant gains in the future. Unfortunately for Indian Telecos, the current financial climate is not particularly helpful to speculative investment or aggressive expansion. तो अभी जो करन्ट सिच्वेशन है वोड़ाफ़न आइडिया लेमिटेर की और वार तियाटर की यह जो सिच्वेशन है इतनी जादा इसके लिए इस पेक्टल बेटू इन्वेस्टमेंट के लिए helpful नहीं है लेकिन यहाँ पे यह एक बात निकल के आई थी यह ख़बर के तर तो इस बात को लेकर कितनी अच्छी बात होती है हमारे देश में पोड़ा फोन आइडिया लिमिटेर को लेकर के लिए आगे थोड़ा सावरे दोस्तों थे इंडियन थेलिकॉम्स और मॉस्त प्रॉक अ थ्रीयर ओंग प्राइसिंग वर्हाइस कृपल दी इस प्रेशेट व देश्जरे परियंटी अपर बात का लिए इसोड़ी ऑ्रॉकाइसिप्स, घठकैन छुनIt चिनमो Byles लिए इस इस का बॉचिन हों, छीनमोबिल दिछोव पर देशान के लिए क्टा इस एिसक्ड़ाश्वर थे एक अ कितार इईश्मिल CYMA MOPILE MOPILE MOTI India has an opportunity and the Indian telecoms do not have the cash to capitalise on the potential today. Chinese money would certainly be welcomed to fuel the initial ventures into the Indian cloud. करूंग इसे उतर चाहरा जबलोड़े में ढोली ग्र utanp세 expressing the year of the this is prac is not like China this is somewhat and understabeduman and it has been branching participating the Indian government to break ties with Chinese infrastructure कर दो कि यहां पे जो चाइनीज मॉबाइल है चाइना मॉबाइल एक कंपनी है इंडिया चाइना के अंदर यह अपना क्लाउड बिजनेस इंडिया के इंदर एक देगना चाहती है सेट करना चाहते है और इसके लिए भारती एटेंग और उड़ा फनाइडिया लिमिटेंग ये इसके लिए दो बढ़िया ऑप्शन दिख रहे हैं लेकिन दिखत ये है कि हमारी टेलिवाम कंपनी लास्ट त्री येर से रील कर रही हैं लड़ करा रही हैं कैश नहीं इनके पा बहुत बड़ा फाइदा होगा और जियो कुछ नहीं है इन दोनों के सामने अगर ऐसा होता है तो एक बहुत बड़ी रैली आ सकती इन दोनों कंपनी में इस पेशली वोड़ा फनाइडिया लेमिटेड में और ये रैली जो आएगी ये हम सब के लिए बहुत इच्छी बात एंड मझे लगा कि मुझे बदा देना चाहिए विक्रोज इस वेरी ओल्ड नियूस ये 10 जनुरी की कबर है तो आई होप आपको अच्छा लगा और ऐसा होने वाला तो नहीं है अलाकि ये लिखा हुए है इस नथिंग लाइक रियूमर बट नथिंग मोर दन लाइक रियू उमीद रख सकते हैं कि काश ऐसा भी हो सकता है नथा दो लार sudah योप को आपको अच्छा लगा आज को अब यह रचा लगा तो आप इसको सब्सक्राइब करें आज शेल करीए कि श रिए कम सब्सक्राइब करें अदो प्रेश गाइकन ने बूकर अगर आचको ये आपको या झाल झाल